Welcome to ANECDOTE STUDY HUB. At a glance program के तहत हम एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हैं Sardar Vallabh Bhai Patel की संक्षिप्त जानकारी लेकर। तो आज Sardar Vallabh Bhai Patel के बारे में जानेंगे। इनका जन्म 1875 और मृत्यु 1950 में, लगभग इनका जीवन का कार्यकाल 75 वर्षों तक चला। तो चलें वीडियो को शुरू करते हैं। आज़ादी के आंदोलन के नेता थे Sardar Vallabh Bhai Patel, अर्थात ये स्वतंत्रता सेनानी थे। देश को आज़ाद कराने में इनकी भी महत्वपूर्ण भूमिका थी। कांग्रेस के नेता थे, जो पार्टी है कांग्रेस, उस कांग्रेस के भी नेता रह चुके थे। Sardar Vallabh Bhai Patel महात्मा गांधी के अनुयायी थे, अर्थात महात्मा गांधी के फॉलोवर के रूप में हम देख सकते हैं। उसके कहे अनुसार चलते थे, उनके सिद्धांतों का अनुसरण करते थे Sardar Vallabh Bhai Patel. स्वतंत्र भारत के उप प्रधानमंत्री, कईयों को पता नहीं होता है कि उप प्रधानमंत्री का भी पद होता है, लेकिन ये हालांकि ये संवैधानिक पद नहीं है उप प्रधानमंत्री, लेकिन कभी-कभी उप प्रधानमंत्री भी बना दिए जाते हैं। तो स्वतंत्र भारत के उप प्रधानमंत्री रह चुके हैं Sardar Vallabh Bhai Patel, प्रथम गृह मंत्री भी थे। देसी रियासतों को भारत संघ में मिलाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी Sardar Vallabh Bhai Patel ने। साथ ही साथ दो अन्य व्यक्ति भी थे जिन्होंने रियासतों के विलय में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। वे थे लॉर्ड माउंटबेटन और दूसरा था वीपी मेनन और Sardar Vallabh Bhai Patel. ये तीनों ने मिलकर भारत के रियासतों का विलय किया था। मौलिक अधिकार, अल्पसंख्यक, प्रांतीय संविधान आदि से संबंधित संविधान सभा के महत्वपूर्ण समितियों के सदस्य रह चुके थे। मौलिक अधिकार से जो संबंधित समितियां थी या अल्पसंख्यकों के हितों की जो समितियां बनाई गई थी या प्रांतीय संविधान, ये इन सभी से जो संबंधित समितियां थीं उन समितियों के ये सदस्य रह चुके थे। यहाँ पे Sardar Vallabh Bhai Patel की तस्वीर है, महात्मा गांधी के साथ Sardar Vallabh Bhai Patel सफ़ेद वस्त्र में। और यहाँ आप देख सकते हैं ये स्टैच्यू ऑफ यूनिटी है। ये जो मूर्ति लगी हुई है ये स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के नाम से जाना जाता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात, इन्हें लौह पुरुष कहा जाता है, आयरन मैन के नाम से Sardar Vallabh Bhai Patel को जाना जाता है। ये आपके परीक्षा में पूछ भी सकता है, डायरेक्ट प्रश्न आ सकते हैं कि लौह पुरुष किसे कहा जाता है, तो आपका सही उत्तर होगा Sardar Vallabh Bhai Patel. ये जो मूर्ति बनी हुई है ये गुजरात के नर्मदा नदी के तट पे बना हुआ है, जिसे स्टैचू ऑफ यूनिटी कहा जाता है। ये Sardar Vallabh Bhai Patel की मूर्ति है।
तो आप इसे देख सकते हैं नेट पे सर्च करके। अब हम देखेंगे एक अभ्यास प्रश्न। अभ्यास प्रश्न क्या है कि स्वतंत्र भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन थे? हालांकि इस वीडियो को देखने से आपको पता चल गया होगा कि उप प्रधानमंत्री स्वतंत्र भारत के कौन थे। पहला आंसर दिया गया है A Sardar Vallabh Bhai Patel, B Mahatma Gandhi, C doctor Zakir sorry doctor Rajendra Prasad या फिर डी इंदिरा गांधी। आपका सही जवाब इन चार में से ही कोई एक होगा जो आपको बताना है कमेंट सेक्शन में। यहाँ पे हमारा वीडियो ख़त्म होता है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करना ना भूलें। और वीडियो अगर इस वीडियो आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके दबा प्रेस कर लें। Thanks for watching, have a great day.